सीएम के घर में आज ही पारिवारिक फंक्शन है जिसमें सीएम आज शामिल रहेंगे, यानी कि अभी तक कोई आधिकारिक रूप से प्लान नहीं है। आज भी अपने पैतृक आवास में ही रहने का सीएम का कार्यक्रम है। तस्वीरों में दिखा रही हूँ और लोगों का भी आना जाना लगातार सीएम के आवास में जारी है। सीएम के सीएम के जानने वाले उनके दोस्त विक्रम जी और सुरेश जी इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। विक्रम जी, कहाँ से आप हैं? कल सीएम से मुलाकात हुई, क्या कुछ खास रहा?
मैं देहरादून से हूँ और गांव हरिपुर कला है मेरा, और मैं yogi जी के छोटे भाई महेंद्र सिंह बिष्ट जी का दोस्त हूँ और आज उनके यहाँ महेंद्र जी के छोटे बेटे का चूड़ाकर्म है और मैं उसमें शामिल होने आया हूँ और रात भी मैं यहीं था और सीएम साहब के साथ में काफ़ी फ़ोटो लिए हैं हमने।
तो विक्रम जी, कैसा लगा कल सीएम से मुलाकात की?
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया,
सीएम पाँच साल बाद है, तो सीएम सबसे कैसे मुलाकात करे थे? उतनी सादगी से सीएम ने कुछ हंसी मजाक की बातें भी की होंगी, सबका हालचाल भी अच्छे से लिया होगा।
बहुत। कल मुझे ऐसा उनको देख के ऐसा प्रतीत हुआ कि आज वो बहुत रिलैक्स मूड में है, बहुत ही मतलब ऐसा लगा कि जैसे फ्री हैं बिल्कुल, इतना, इतना बहुत बढ़िया लगा।
ऐसा लगा कि जैसे माँ से घर वालों से मिल करके बहुत सुकून में है, जैसे इंतज़ार कर रहे हो कि कब घर वालों से मिलेंगे, ऐसा लग रहा था आपको?
जी बिल्कुल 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 बिल्कुल। जी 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 हाँ जी हाँ जी हाँ जी, बहुत बढ़िया लग रहा था और ये लग रहा था कि आज बिल्कुल फ्री माइंड से हैं सीएम साहब।
सुरेश जी, आप क्या बताएंगे? आप भी अपने कोई पल साझा करना चाहेंगे, कल कैसा रहा सब कुछ?
हाँ, कल बहुत अच्छा कार्यक्रम था और yogi जी ऐसे लग रहे थे जैसे अपनी माँ के चरणों में आकर के ऐसा महसूस करते थे कि मेरी जो ये जन्मभूमि है और जो इस जन्मभूमि में मैं जन्म लेकर के बड़ा हुआ हूँ, तो एक बालक का स्वरूप उनमें नजर आ रहा था। और परिवार में कल हम ये देख रहे थे कि इस तरह का उनका जो इतने लंबे टाइम से राजनीति में है और उत्तर प्रदेश को इस, इस अच्छी स्थिति में ला करके उन्होंने खड़ा किया है। जो ऐसा प्रदेश था कि जिसे बीमारू प्रदेश कहा जाता था, आज वो उत्तम प्रदेश बना हुआ है। तो yogi जी महाराज,
तो आप लोग सीएम को कब से जानते हैं? आप लोग देखे थे जब वो यहाँ पे उन्होंने आठवीं नौवीं की कक्षा की, जब वो कोटद्वार में पढ़ाई करते थे, तो उस दौरान देखा है आपके बड़ों ने, आप लोगों ने, जानते हैं बचपन से उनके बारे में?
नहीं, हमारे बड़ों ने देखा है, मैंने तो नहीं उनका बचपन देखा है, लेकिन मैं जब से यहाँ आया, इसके पहले भी मैं कई बार आया, उनकी माता जी के चरण स्पर्श करके मैंने उनसे आशीर्वाद लिया था और उनसे ये कहा था कि धन्य हैं आप, आपकी कोख, आपकी गोद धन्य है, जो आपकी इस कोख ने ऐसे बालक को जन्म दिया जो इस देश और पूरी दुनिया के लिए, पूरी मानवता के लिए, संस्कृति के लिए, धर्म के लिए और समाज के लिए जो उन्होंने कार्य किए हैं वो अतुलनीय हैं और अद्वितीय हैं। मैं उनके चरण स्पर्श करके ये कहा था मैंने एक माता जी से, उनके आंखों में आंसू थे, मेरे आंखों में भी आंसू थे कि एक दिन आपका लाल जो है इस देश का नेतृत्व करेगा, इस देश का विकास करके और इस देश को दुनिया में नंबर एक पर पहुंचाएगा, ऐसी मुझे मेरी भावना थी।
मैम, आपका नाम अभी हमने देखा, आप आ, सर अब सीएम सर के घर के से ही के अंदर से ही आ रही हैं, तो क्या अंदर चल रहा है, क्या सुबह सुबह माहौल है? आज ग्यारह बजे पारिवारिक कार्यक्रम भी है।
हाँ, वो लड़के का मुंडन होता है हमारे इधर, तीसरे साल में करते हैं लड़के का, तो हम भी इसमें इस खुशी में यहाँ आ रखे हैं।
हम्म हम्म।
और उसमें भी yogi जी का प्रोग्राम देखने बिथानी नहीं जा पाए हम, हमें बोला कि वहाँ भीड़ है तुम फिर यहाँ नहीं आ पाओगे।
तो आप सीएम के परिवार से कितने करीबी रिश्ते में हैं आप लोग?
तो, तो हमारे कजन है, उनकी बहनें हमारे सामने लगती है, तो हम उनके साथ सचिव के साथ यहाँ आए।
अच्छा,
तो
तो आप एक बात बताइए, कल जब सीएम सीएम ने मेरी माँ से मुलाकात की, उनके पैर पैर छुए, आशीर्वाद लिया, तब सीएम कैसे थे? क्या सीएम भावुक हो गए थे? क्या माता जी ने क्या कहा? वो वो पल कुछ बता सकती हैं आप हमें?
हाँ, मैं तो वहीं पे थी। तो सीएम जब आए थे तो उन्होंने माता के पैर छुए, बोला पहचाना आपने, यही बोला कि आप पहचाना, बोला हाँ मैं पहचान रही हूँ आपको, ये बोला उन yogi जी महाराज जी ने कि मैं मैं आप पहचाना, बोला माँ ने बोला हाँ मैंने पहचान लिया। तो पैर छुए, भावुक तो होता ही है उनके लिए, तो ऐसे लग रहे थे कि उनका छोटा सा अपना बचपन जैसे yogi जी का बचपन था तो उस रूप में ही दिख रहे थे वो अपने घर के अंदर। तो मैं कल सुबह से आ रही हूँ, तो घर के अंदर इतना अच्छा माहौल है, उनके तीनों जो भाई हैं बहुत अच्छे हैं।
घर में पारिवारिक फंक्शन है, मेरे पीछे आप देख सकते हैं पंडाल लगा है, घर में तैयारियां ज़ोरों पर हैं और साथ ही साथ जो रिश्तेदार हैं, जो आसपास के लोग हैं रिश्तेदारी में, उन सबका आना शुरू है सीएम के पैतृक आवास पर। सीएम आज अपने घर पे ही मौजूद है। कोई आधिकारिक कार्यक्रम सीएम का फिलहाल अभी नहीं जारी किया गया है। अगर जानकारी के मुताबिक बताएं तो यही कहा जा रहा है कि सीएम आज अपने आवास पर ही रहेंगे, अपने घर वालों के बीच रहेंगे। ये तस्वीरें हैं सीएम के पैतृक आवास से जो हम आपको दिखा रहे हैं।
खबरों के पीछे की खबर पहुंचाते हैं हम, आपकी आवाज को मुद्दा बनाते हैं हम। टाइम्स नाउ नवभारत को यूट्यूब पर लाइव देखिए, सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन जरूर दबाइए।